नमस्कार दोस्तों, arupTalk Blogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं arup, आपका दोस्त, से लेकर हाजिर हूं आपके पास एक नए वीडियो के साथ। आज इस वीडियो में दोस्तों हम वर्डप्रेस में Import और export को समझेंगे, कैसे हम वर्डप्रेस को Import या फिर export करते हैं। अब यहां पर सपोज कीजिए कि आपके पास वर्डप्रेस का एक वेबसाइट है, तो उस वेबसाइट में आपने कुछ कंटेंट डाला होगा, यानी कुछ पोस्ट डाले होंगे या फिर कुछ Pages वगैरह बना के रखे होंगे, और आपके पास एक सेकेंड वर्डप्रेस का वेबसाइट है जिसमें आप चाहते हैं कि फर्स्ट वेबसाइट का जो भी डाटा है, यानी पोस्ट वगैरह है, Pages वगैरह है, उन सारे चीजों को आप export करना और सेकेंड वेबसाइट में Import करना। मतलब सेकेंड वेबसाइट में अगर आप Import करेंगे तो वो जो फर्स्ट वेबसाइट का डाटा होगा वो सारा एज it is आपके सेकेंड वेबसाइट में आ जाएंगे। तो इस चीज को Import और export कहते हैं। इसे हम कैसे कर सकते हैं, आज इसी चीज के ऊपर हम बात करेंगे। तो वीडियो दोस्तों काफी इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल होने वाली है, इस वीडियो को पूरे एंड तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि हमारे चैनल पे आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। सो, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारा दो वेबसाइट है। एक वेबसाइट है ये arup टॉक, जिसपे हम लोग रेगुलरली काम कर रहे हैं। इसी वेबसाइट पे हम लोग सारा चीजों को सीख रहे हैं। सेकेंड वेबसाइट यहाँ पर है arup टॉक 2.0। अगर इस वेबसाइट में आएंगे तो यहाँ पर देखिए कुछ भी नहीं है, ना तो कोई पेज बनाया हुआ है, ना ही इसमें कोई पोस्ट हमने कुछ लिखा है। अगर इस वर्डप्रेस arup टॉक 2.0 के अगर हम डैशबोर्ड में आएंगे तो यहाँ पर देखिए ऑल Pages में हम जाते हैं, यहाँ पर कोई भी पेज हमने नहीं बनाया है। एक सैंपल पेज हम लोग को मिला है, चलिए इसे भी हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। अब इसमें ना तो कोई पेज है और ना ही यहाँ पर अगर हम ऑल पोस्ट में जाएंगे तो यहाँ पर कोई पोस्ट भी नहीं है। हेलो वर्ल्ड एक पोस्ट है, इसे हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। सो यहाँ पर ना तो एक भी पोस्ट है और ना ही एक भी पेज है। सो यहाँ पर हम आ जाते हैं होम में। अब अगर हम अपने सेकंड यानी फर्स्ट वेबसाइट में आए तो यहाँ पर देखिए बहुत सारा पोस्ट हमने लिखा हुआ है, बहुत सारा पोस्ट होगा, चार पांच पोस्ट होगा यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारा Pages बनाया हुआ है, जैसे होम पेज है, अबाउट का पेज है, गैलरी का पेज है, सर्विसेज है, कॉन्टैक्टस पेज है। तो ये सारा हमने यहाँ पर पेज बनाया हुआ है। अब हम चाहते हैं कि इस वेबसाइट का जो भी पोस्ट है और Pages है वो सारा export हो जाए और ये वो arup टॉक 2.0 जो है इस वेबसाइट में Import हो जाए। तो इस काम को हम कैसे करेंगे? तो सबसे पहले तो हम इस वेबसाइट में एक थीम पहले ऐड कर लेते हैं। सेकंड वाला जो वेबसाइट है इसमें हम थीम में गए और थीम में जाने के बाद यहाँ पर हम ऐड न्यू पे जाते हैं और यहाँ पर हम जनरेट प्रेस थीम को इंस्टॉल कर लेते हैं। अगर हम थीम बाद में भी इंस्टॉल करेंगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, हम बाद में भी थीम इंस्टॉल कर सकते हैं। जो थीम पहले बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर है उसी थीम में फिर सारा Import हो जाएगा। सो इस काम को हम बाद में भी कर सकते हैं, पहले भी कर सकते हैं, लेकिन पहले ही चलिए हम यहाँ पर एक जनरेट प्रेस थीम को इंस्टॉल कर लेते हैं। तो थीम यहाँ पे इंस्टॉल हो गया, इसे हम एक्टिव कर देते हैं। एक्टिव करते ही जो हमारा वेबसाइट है वो वेबसाइट जनरेट प्रेस थीम से एक्टिव हो जाएगा। चलिए इसे हम यहाँ से एक बार रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश करते ही देखिए ये जनरेट प्रेस थीम से एक्टिव हो गया। अब हम आ जाते हैं अपना फर्स्ट वेबसाइट के डैशबोर्ड में।
अब देखिए इस फर्स्ट वेबसाइट के डैशबोर्ड से हम लोग को सारा चीज export करना होगा, तो उसे हम कैसे करेंगे, हम जाएंगे यहाँ पर टूल वाले ऑप्शन में और टूल वाले ऑप्शन में हमें एक ऑप्शन मिलेगा export. इस export वाले ऑप्शन में हम जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस मिलेगी, जैसे ऑल कंटेंट है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी वेबसाइट के जितने Pages हैं, पोस्ट हैं, एलिमेंट्स हैं, मीडियाज हैं, सारा चीज़ export हो जाए तो आप ऑल कंटेंट को सिलेक्ट करेंगे। अगर आप इंडिविजुअली पोस्ट को चाहते हैं तो पोस्ट को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं Pages को सिर्फ करना तो यहाँ से आप Pages को सेलेक्ट कर सकते हैं। खाली अगर आप चाहते हैं एलिमेंट्स को करना तो एलिमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहते हैं सिर्फ मीडिया को करना तो वो भी आप कर सकते हैं। सो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम ऑल कंटेंट को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे हमें एक डाउनलोड export फाइल का बटन मिलेगा, सिंपली इस पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही एक फाइल डाउनलोड होगा। वो फाइल को हम अपने कंप्यूटर में कहीं पर भी सेव कर सकते हैं। चलिए इसे हम डॉक्यूमेंट्स में ही सेव कर लेते हैं। ओके, सो इसे हमने यहाँ पर सेव कर लिया। सेव करते ही क्या होगा कि हमारे फर्स्ट वाले वेबसाइट के जितने भी पोस्ट हैं, Pages हैं, एलिमेंट्स हैं, मीडिया है, चूंकि हमने यहाँ पर ऑल कंटेंट सेलेक्ट किया था इसलिए सारा चीज़ यहाँ पर export हो गया। सो फर्स्ट स्टेप हमारा यहाँ पर कंप्लीट हुआ। अब सेकंड स्टेप में हम अपने दूसरे वेबसाइट के डैशबोर्ड में लॉगिन करेंगे। तो चलिए हम अपने सेकंड वाली वेबसाइट के डैशबोर्ड में लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद अब यहाँ से हमें टूल वाले ऑप्शन जो है, इस टूल वाले ऑप्शन में वापस आना है और उसके बाद फिर हमें Import वाले ऑप्शन में आना है। Import वाले ऑप्शन में जैसे ही हम आएंगे तो यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस मिलेगी। आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक वर्डप्रेस का प्लगइन मिलेगा और नीचे आपको यहाँ पर इंस्टॉल नाउ का एक लिंक मिलेगा। आप चाहें तो यहाँ पे इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करके वर्डप्रेस को यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं, या फिर नीचे आपको एक और लिंक मिलेगा search the plugin directory. Just आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए सबसे टॉप में आपके पास वर्डप्रेस इंपोर्टर एक प्लगइन आ जाएगा। यहाँ पर इंस्टॉल नाउ का बटन मिलेगा, जस्ट इस पर आप क्लिक करना है। क्लिक करते ही ये जो वर्डप्रेस इंपोर्टर है ये आपका इंस्टॉल हो जाएगी। एक बात याद रखिएगा कि ये सारा काम करने से पहले आप इंटरनेट के साथ कनेक्ट हो, सो that कि आपका जो भी प्लगइन्स वगैरह है वो आपका इंस्टॉल हो सके। उसके बाद फिर आपको जैसे ही ये इंस्टॉल हो जाएगी एक्टिव करना है। सो एक्टिव हो जाने के बाद अब हम यहाँ से वापस टूल में जाएंगे और टूल्स में आने के बाद यहाँ से फिर हम Import वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिर हम यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। अब देखिए यहाँ पे इंस्टॉल नाउ का कोई बटन नहीं मिल रहा है, सिंपली यहाँ पर मिल रहा है आपको रन इंपोर्टर। जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ से चूज फाइल का एक बटन मिलेगा, जस्ट यहाँ पे आपको क्लिक करना है और उस फाइल को आपको सेलेक्ट करना है जिस फाइल को आपने अभी डाउनलोड किया था export करने के टाइम फर्स्ट वाले वेबसाइट से। सो यहाँ से हमने इसे सेलेक्ट किया, then हम यहाँ से ओपन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर यहाँ पर अपलोड फाइल एंड Import इस बटन पे हम क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करते ही जो है Import ऑथर सेलेक्ट करने का आएगा। यहाँ से ड्रॉप डाउन से हम एडमिन को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिर यहाँ पर चेकबॉक्स पे चेक करेंगे download and import file and attachments. फिर नीचे हम सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे।
सबमिट के बटन पे क्लिक करते ही अब ये थोड़ा सा टाइम लेगा और थोड़ा सा टाइम लेने के बाद ही आपका फर्स्ट वेबसाइट का जितने भी डाटा है वो सारा डाटा आपका सेकंड वेबसाइट में Import हो जाएगी। सो यहाँ पर हम थोड़ी देर के लिए वेट करेंगे। सो वेट यहाँ पे कंप्लीट हुआ। यहाँ पर हमारे पास मैसेज आ गया Import वर्डप्रेस ऑल डन, और यहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगी हैव फन। जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करते ही आप अपने डैशबोर्ड के होम पेज में आ जाएंगे। और वापस जाते हैं हम अपने वर्डप्रेस के वेबसाइट में, मतलब सेकंड वाले वर्डप्रेस के वेबसाइट में, और यहाँ पर हम इसे रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश करते ही देखिए हमारा जितना भी फर्स्ट वेबसाइट का Pages है, होम है, अबाउट अस है, सर्विसेज है, कॉन्टैक्ट अस है, और नीचे देखिए आपको कुछ पोस्ट वगैरह भी मिल रहा है। सो ये सारा पोस्ट है। अब हम अपने सेकंड वेबसाइट में अगर आएंगे तो देखिए सेम वही Pages यहाँ पर आपको डिस्प्ले हो रही है। जो पोस्ट है हमारे उन सारे पोस्ट यहाँ पर डिस्प्ले हो रही है। देखिए यहाँ पे सेटिंग्स तो Import नहीं हुआ है, लेकिन जितना भी कंटेंट है, पोस्ट है, कमेंट्स है, Pages है, वो सारा Import हो गया है। अगर हम कॉन्टैक्ट अस पेज में जाएंगे तो कॉन्टैक्ट अस पेज में भी देखिए जो चीज़ हमारा फर्स्ट वेबसाइट में है, फर्स्ट वेबसाइट के कॉन्टैक्ट अस पेज में हम आते हैं, देखिए यहाँ पर हमारा एड्रेस है एंड गूगल मैप है यहाँ पर। अगर हम अपने सेकंड वेबसाइट में आते हैं तो यहाँ पर भी देखिए एड्रेस एंड गूगल मैप मिल रहा है। सो जो भी कंटेंट है वो कंटेंट और Pages हमारा Import हो गया। सो इस तरह से दोस्तों हम एक वर्डप्रेस के वेबसाइट के कंटेंट को एक दूसरे वर्डप्रेस के वेबसाइट में Import करते हैं। तो ये Import और export होपफुली आप लोगों को समझ में आ गई। तो बस दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा वीडियो के नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल को दोस्तों अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। तो मिलता है दोस्तों आपसे अगले वीडियो में। तो बाय एंड टेक केयर।